जय श्री राम। मैं Dr. Ankit Tyagi, आपका अपना Astrologer, Numerologist, Lal Kitab Vaastu Consultant, आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं आपके सपने बेहद खास कार्यक्रम भाग्य दर्पण उम्मीद की किरण में। हर दूसरे दिन, हर तीसरे दिन एक वीडियो हम आपके समक्ष लेकर के हाजिर होते हैं इस कार्यक्रम के तहत, और एक ऐसी वीडियो जो आपकी आंखों को खोल देती है, जो आपके जीवन में का दर्पण बन जाती है। आज की वीडियो बहुत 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 विशेष है, बहुत विशेष जानकारी आज की इस वीडियो में हम देने वाले हैं आपको। अंत तक ये वीडियो देखिए, बहुत कुछ मिलने वाला है इस वीडियो में आपको। आज की इस वीडियो में जानेंगे पवित्र शंख आखिर क्यों है भगवान शिव की पूजा में वर्जित। आखिर भगवान शिव जिनको सभी विद्याओं का जनक माना जाता है, उनको शंख का प्रयोग क्यों वर्जित माना जाता है, क्या कारण है आखिर ऐसा? आइए जानते हैं इस विशेष वीडियो में। जैसा मैंने अभी बताया, महादेव को, भगवान शिव को, भोलेनाथ को तो सभी विद्याओं का जनक है, उन्होंने ही हर विद्या को जन्म दिया। और सनातन धर्म में हर देवी देवता के पूजन और प्रसाद संबंधी कुछ विशेष नियम हैं। शंख से जल अर्पित करने का भगवान विष्णु अति प्रसन्न हो जाते हैं। शंख से अगर आप जल अर्पण करें तो भगवान विष्णु अति प्रसन्न हो जाते हैं, लेकिन भगवान शिव की पूजा में शंख का प्रयोग नहीं होता साहब। इन्हें शंख से ना तो जल दिया जाता है और ना ही शिव की पूजा में शंख बजाया जाता है। शंख को पूजा स्थान पर रखना बहुत शुभ माना जाता है और सनातन धर्म के अनुसार शंख को भगवान की आरती में रखा जाता है। लेकिन और, और तो रखने के बाद उस शंख में जो जल है उसको भी सभी पर छिड़का जाता है, यह भी नियम है पूजा पाठ का। आपके में हवन कथाएं होती होंगी, आपने देखा होगा पंडित जी ऐसे ही कराते हैं। शंख को सुख, समृद्धि और निरोगी काया का प्रतीक भी माना जाता है। बहुत महिमा है शंख की। पूजा के स्थान पर रखने से कहते हैं अनिष्टों का नाश होता है, लेकिन भगवान शिव की पूजा में शंख का प्रयोग कदापि नहीं होता। यदि आपने किया तो भगवान शिव की पूजा असफल मानी जाती है, सफल पूजा नहीं मानी जाएगी, वो संपूर्ण पूजा नहीं मानी जाएगी। पौराणिक कथा है, क्यों नहीं होता वर्णन, क्यों नहीं होता प्रयोग इसका, क्यों वर्जित है आखिर, वो जानते हैं। पौराणिक कथा है जिसका उल्लेख जो मिलता है ब्रह्म वैवर्त पुराण में मिलता है, जो पढ़ा हमने देखा ब्रह्म वैवर्त पुराण के अंदर इसका वर्णन है। कहते हैं कि पुरातन कथा के अनुसार एक समय श्री राधा गोलोक धाम से कहीं बाहर गई हुई थी। श्री राधा गोलोक धाम से कहीं बाहर गई हुई थी और भगवान श्री कृष्ण अपनी सखी विरजा के साथ विहार कर रहे थे। उसी समय राधा वहां पहुंची और श्री कृष्ण को सखी विरजा के साथ देखकर बहुत क्रोधित हो गई और क्रोध में, उस क्रोध के आवेग में आकर के उन्होंने कुछ ऐसे शब्दों का प्रयोग किया जिससे विरजा को बहुत लज्जा महसूस हुई और लज्जावश विरजा नदी बनकर बहने लगी।
लज्जावश विरजा नदी बनकर बहने लगी। श्री राधा के क्रोध भरे शब्दों को सुनकर भगवान श्री कृष्ण के मित्र सुदामा को बहुत बुरा लगा, तो उन्होंने श्री राधा से ऊंचे स्वर में बात की। सुदामा ने, क्योंकि भगवान कृष्ण को उन्होंने बोला और इस तरह से बोला कि विरजा नदी बनकर बह गई, तो श्री राधा से ऊंचे स्वर में सुदामा ने बात की, जिससे क्रोधित श्री राधा ने सुदामा को दानव बनने का श्राप दे दिया। इससे क्रोधित होकर के श्री राधा ने दानव बनने का श्राप दे दिया सुदामा को। आवेश में आए सुदामा ने भी हित अहित का विचार किए बिना श्री राधा रानी को मनुष्य योनि में जन्म लेने का श्राप दे दिया। अब श्री राधा रानी के श्राप से सुदामा शंखचूर नाम का दानव बना। दंभ के पुत्र शंखचूर का वर्णन शिव पुराण में भी मिलता है। और ये अपने बल के आवेश में तीनों लोगों का स्वामी बन बैठा। इतना बड़ा राक्षस था शंखचूड़, तीनों लोगों का स्वामी बन गया, इतना बल था उसके अंदर। तभी उसने तीनों लोगों का स्वामी बन गया, उसके साथ साथ तभी उसने सभी साधु संतों को सताना शुरू कर दिया, सभी भक्तजनों को सताना शुरू कर दिया। अब साधु संतों की रक्षा के लिए भगवान शिव ने शंखचूड़ का वध कर दिया। शंखचूड़ श्री विष्णु और देवी लक्ष्मी का परम प्रिय भक्त था। भगवान विष्णु ने इसकी हड्डियों से शंख का निर्माण किया, इसलिए विष्णु एवं अन्य देवी देवताओं को शंख से जल अर्पित किया जाता है। लेकिन भगवान शिव की पूजा में शंख का ना तो प्रयोग होता है और ना ही जल दिया जाता है। आप घर में बहुत सारे लोगों के घर में मैंने देखा है कि वहां पर एक छोटा सा शिवलिंग रखते हैं और घर के मंदिर में उसी के साथ शंख रख देते हैं। साहब बिल्कुल रखना बंद कर दीजिएगा आज के बाद। अगर आपके घर के पूजा मंदिर में शंख रखा है तो ध्यान दीजिएगा, या तो वहां शिवलिंग ना हो या शंख ना हो। आप मंदिर के आसपास कहीं रख दें, शिवलिंग के पास ना रखें। शंख रखना बहुत शुभकारी होता है, बहुत कल्याणकारी होता है, लेकिन मंदिर के आसपास कहीं रख दें। अगर मंदिर में शिवलिंग है तो मंदिर में शंख ना रखें, मंदिर के आसपास कहीं रख दें, बेहतर होगा। तो ना तो भगवान शिव की पूजा में शंख का प्रयोग होता है, ना ही जल दिया जाता है और ना ही भगवान शिव की पूजा में शंख बजाया जाता है, क्योंकि भगवान शिव ने शंखचूड़ का वध कर दिया था, इसलिए शंख भगवान शिव की पूजा में वर्जित माना गया है। अब शिव पुराण की कथा क्या कहती है, शिव महापुराण क्या कहता है इस विषय में? शिव पुराण के अनुसार शंखचूड़ नाम का महापराक्रमी दैत्य हुआ और शंखचूड़ दैत्यराम दंभ का पुत्र था।
दैत्यराज दंभ को बहुत समय तक कोई संतान नहीं हुई। तब उसने भगवान विष्णु के लिए कठिन तपस्या की और तप से प्रसन्न होकर विष्णु प्रकट हुए और श्री विष्णु जी ने वर मांगने के लिए कहा। तब दंभ ने तीनों लोगों के लिए अजय एक महापराक्रमी पुत्र का वरदान मांगा और श्री हरि तथास्तु बोलकर अंतर्ध्यान हो गए। भगवान विष्णु का वरदान मिलने के बाद दंभ के यहाँ एक पुत्र का जन्म हुआ जिसका नाम शंखचूड़ पड़ा और शंखचूड़ ने पुष्कर में ब्रह्मा जी की निमित्त घोर तपस्या की और उन्हें प्रसन्न कर लिया। ब्रह्मा जी ने वर मांगने के लिए कहा, तब शंखचूड़ ने वर मांगा कि वो देवताओं के लिए अजेय हो जाए। ब्रह्मा जी तथास्तु बोले और उसे श्री कृष्ण कवच दे दिया। साथ ही ब्रह्मा जी ने शंखचूड़ को धर्मध्वजा की कन्या तुलसी से विवाह करने की आज्ञा दी और वो अंतर्ध्यान हो गए। ब्रह्मा की आज्ञा से तुलसी और शंखचूड़ का विवाह हो गया। ब्रह्मा और विष्णु के वरदान के मद में चूर दैत्यराज शंखचूड़ ने तीनों लोगों पर स्वामित्व स्थापित कर लिया और देवताओं ने त्रस्त होकर भगवान विष्णु से मदद मांगी, परंतु उन्होंने खुद दंभ को ऐसे पुत्र का वरदान दिया था, अतः उन्होंने शिव से प्रार्थना की। तब शिव ने देवताओं का दुख दूर करने का निश्चय किया और वो चल दिए। परंतु श्री कृष्ण कवच और तुलसी के पतिव्रत धर्म की वजह से शिवजी भी उसका वध करने में सफल नहीं हो पा रहे थे। इसके बाद भगवान विष्णु ने ब्राह्मण रूप धारण कर दैत्यराज से उसका श्री कृष्ण कवच दान में ले लिया और फिर शंखचूड़ का रूप धारण कर तुलसी के शील का हरण किया। अब शिव ने शंखचूड़ को अपने त्रिशूल से भस्म कर दिया और उसकी हड्डियों से शंख का जन्म हुआ। चूंकि शंखचूड़ विष्णु भक्त था, अतः लक्ष्मी विष्णु को शंख का जल अति प्रिय है और सभी देवताओं को शंख से जल चढ़ाने का विधान है। परंतु शिवजी ने क्योंकि उसका वध किया था, अतः शंख का जल शिव को निषेध बताया गया है। इसी वजह से शिवजी को शंख से जल नहीं चढ़ाया जाता। शिवजी की पूजा में शंख पूर्णतः वर्जित है। यह है कथा, इसलिए शिवजी को शंख नहीं चढ़ाया जाता। साहब बहुत बहुत आभार आप सबका। अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आती हैं तो आप हमारा यूट्यूब चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। और हाँ, अगर ये वीडियो आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारा Facebook page लाइक और फॉलो जरूर कर लें। हर वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप सबको मेरी तरफ से जय श्री राम।